गुड मॉर्निंग छात्रों, आज हम इस वीडियो में कनिष्क द्वारा लड़े गए युद्ध एवं उसकी विजय के बारे में पढ़ेंगे। तो आप सभी का स्वागत है हमारे YouTube channel India old age में। और यदि आप लोगों ने india olddays को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब करें, लाइक करें, शेयर करें, बेल आइकन दबाएँ ताकि आपको नए नोटिफिकेशन मिले। और मैं आपको एक बात बताना चाह बता देना चाहती हूँ कि जो भी हम वीडियो में दिखाते हैं वो सारा का सारा एग्जाम की दृष्टि से महत्वपूर्ण कंटेंट होता है। तो आप सीरियसली वीडियो देखिएगा, पढ़िएगा, सुनिएगा और याद करिएगा, ठीक है। तो देखिए, पढ़ते हैं कनिष्क द्वारा लड़े गए युद्ध एवं उसकी विजय। कनिष्क के बारे में हम इससे पहले भी काफ़ी कुछ पढ़ पढ़ चुके हैं, तो आप प्लेलिस्ट में जाके और कनिष्क के बारे में इंफॉर्मेशन देखिएगा। कनिष्क एक महान विजेता था जिसने कडफिसेस साम्राज्य को बहुत अधिक विस्तृत किया। उसके युद्ध तथा विजयों का विवरण इस प्रकार दिया जा सकता है, देखिएगा। पूर्वी भारत की विजय। वाराणसी के पास सारनाथ से कनिष्क के शासन के तीसरे वर्ष का अभिलेख प्राप्त हुआ है। बिहार तथा उत्तर बंगाल से उसके शासन काल के बहुसंख्यक सिक्के मिलते हैं। श्री धर्म पिटक निदान सूत्र के चीनी अनुवाद से पता चलता है कि कनिष्क ने पाटलिपुत्र के राजा पर आक्रमण कर उसे बुरी तरह परास्त किया था तथा हर्जाने के रूप में एक बहुत बड़ी रकम की मांग की, परंतु इसके बदले में वह अश्वघोष लेखक बुद्ध का भिक्षा पात्र तथा एक अद्भुत मुर्गा पाकर ही संतुष्ट हो गया था। ठीक है। स्पूनर ने पाटलिपुत्र की खुदाई के दौरान कुछ पास कुछ कुषाण सिक्के प्राप्त किए थे। सिक्कों का ढेर बक्सर से मिल, मिला है। वैशाली तथा कुम्रहार से कुषाण सिक्के मिलते हैं। बोध गया से हुविष्क के समय का मृण मूर्ति फलक मिला है। ये सब बिहार पर कनिष्क के अधिकार की पुष्टि करते हैं। बिहार के आगे बंगाल के कई स्थानों जैसे तामलुक अर्थात ताम्रलिप्ति तथा महास्थान से कनिष्क के सिक्के मिलते हैं। दक्षिण पूर्व में उड़ीसा प्रांत के मयूरभंज, शिशुपालगढ़, पुरी, गंजाम आदि से कनिष्क के सिक्के मिलते हैं, किंतु मात्र सिक्कों के प्रसार से ही कनिष्क के साम्राज्य विस्तार का निष्कर्ष निकाल लेना युक्ति संगत नहीं लगता। सिक्के व्यापारिक प्रसंग में भी एक स्थान से दूसरे स्थान तक पहुंचाए जाते थे। तथापि पूर्वी उत्तर प्रदेश तथा बिहार पर कनिष्क का अधिकार सुनिश्चित है। हाल ही में काशी हिंदू विश्वविद्यालय के डॉक्टर के के सिन्हा तथा वीपी सिंह के निर्देशन में बलिया जिले के खैराडीह नामक स्थान पर खुदाई की गई है, जिसके परिणाम स्वरूप एक अत्यंत समृद्धिशाली कुषाणकालीन बस्ती का पता चला है। घाघरा नदी के तट पर स्थित यह नगर एक प्रमुख व्यापारिक स्थल रहा होगा।
चीन के साथ युद्ध, तो कनिष्क का चीन के साथ युद्ध देखिएगा। चीनी तुर्किस्तान जो मध्य एशिया में है के, के प्रश्न पर कनिष्क तथा चीन के बीच युद्ध छिड़ गया। चीनी स्रोतों से पता चलता है कि तिहत्तर ईस्वी से चौरानवे ईस्वी के बीच चीन का प्रसिद्ध सेनापति पान चाऊ अपने हनवंशी नरेश के आदेशों पर चीनी तुर्किस्तान की विजय के लिए प्रस्तुत हुआ। उसने खोतान, कासगर, कच्छ की खाड़ी की तथा पामीर के उत्तर पूर्व पूर्व में चीनी आधिपत्य कायम किया। ठीक है, अट्ठासी ईस्वी में यूची नरेश कनिष्क ने सत्तर हजार अश्वारोहियों की एक विशाल सेना सुंगलिंग पर्वत के पार चीनियों से युद्ध के लिए भेजी। चीनी इतिहासकार युद्ध का कारण यह बताते हैं कि कनिष्क ने चीनी सेनापति के पास अपना दूत भेजकर हन राजकुमारी से विवाह की मांग की। पान चाऊ ने उसकी सेना को परास्त कर नष्ट भ्रष्ट कर दिया। कनिष्क की इस असफलता का संकेत एक भारतीय अनुश्रुति में भी किया गया है, जिसके अनुसार उसने यह घोषित किया था कि मैंने उत्तर को छोड़कर अन्य तीन क्षेत्रों को जीत लिया है। परंतु ऐसा प्रतीत होता है कि कनिष्क ने शीघ्र ही अपनी पराजय का बदला ले लिया। हुएनसांग वेनसांग हमें बताता है कि गंधार प्रदेश के राजा कनिष्क ने प्राचीन काल में सभी पड़ोसी राज्यों को जीतकर एक विस्तृत प्रदेश पर शासन किया। सुंगलिन पर्वत के पूर्व में भी उसका अधिकार था। यहाँ सुंग सुंगलिन की के पूर्व के प्रदेश से तात्पर्य चीनी तुर्किस्तान से ही है, जिसमें यारकंद, खोतान तथा कासकर सम्मिलित थे। प्रोफेसर बेली को खोतान से एक पांडुलिपि मिली है, जिसमें बहलक अर्थात बैक्टीरिया के शासक चंद्र कनिष्क का उल्लेख हुआ है। इससे भी कनिष्क का खोतान पर अधिकार प्रमाणित होता है। चीनी तुर्किस्तान के के अलावा बैक्टीरिया, ख्वारिज्म तथा तुखारा पर भी उसका अधिकार प्रमाणित होता है। चीनी तुर्किस्तान के अलावा बैक्टीरिया, ख्वारिज्म, तुखारा पर भी उसका अधिकार था। चीनी स्रोतों से विदित होता है कि पार्थिया के शासक ने कनिष्क के ऊपर आक्रमण किया, किंतु कनिष्क ने उसे पराजित कर दिया। पश्चिमोत्तर प्रदेशों की विजय। कनिष्क के शासनकाल के ग्यारहवें वर्ष का अभिलेख सुई विहार से मिला है। इससे यह प्रमाणित होता है कि अपने शासन के ग्यारहवें वर्ष में उसने निचली सिंधु घाटी को जीत लिया था। ठीक है, इसी वर्ष का एक लेख जेदा अर्थात उन पेशावर से मिला है। कपिशा में कनिष्क के अधिकार की पुष्टि वेनसांग करता है।
काबुल के बारदा से शक संवत एक सौ इक्यावन तिथि वाला हुविष्क का एक लेख मिला है, जो अफगानिस्तान के ऊपर कुषाण सत्ता को प्रमाणित करता है। यह विजय भी कनिष्क के समय में ही की गई होगी। कलहण की राजतरंगिणी से पता चलता है कि उसका कश्मीर पर अधिकार था। इसके अनुसार उसने यहाँ कनिष्कपुर नामक नगर बसाया था। अब देखिएगा दक्षिणी भारत पर युद्ध। तो सांची से कनिष्क संवत 28 का लेख मिला है। यह वासिष्क का है तथा बौद्ध प्रतिमा पर खुदा हुआ है। वासिष्क की किसी भी उपलब्धि का ज्ञान हमें नहीं होता है। उसका शासन मात्र चार वर्षों का था। अतः कहा जा सकता है कि यह भूभाग कनिष्क द्वारा ही विजित किया गया होगा। सांची लेख में वासु नामक किसी राजा का उल्लेख मिलता है। यह संभवतः कनिष्क के समय में मालवा का उपराजा रहा होगा। ऐसा निष्कर्ष निकलता है कि दक्षिण में कम से कम विंध्य पर्वत तक कनिष्क का साम्राज्य विस्तृत था, अर्थात साम्राज्य विस्तार था। सांची के एक अन्य लेख में वास नामक किसी राजा का उल्लेख मिलता है। वह संभवतः कनिष्क के समय में मालवा का उपराजा था। ठीक है, तो इस वीडियो में हमने कनिष्क प्रथम के युद्ध तथा उसकी विजयों के बारे में जानकारी प्राप्त की। आगे के वीडियो में भी हम आपको कनिष्क के बारे में और भी महत्वपूर्ण जानकारी देंगे, तो बने रहें YouTube channel India old days से।